लाव इंजिनियर, इंजिनियर्स, आज के तक हम डिसकस करने वाले हैं अंदेगराउंड वाटर टेंक का बीविएस। बार बैर्मेराइण च्टील को आप एक्सेल शीट के उपर कैसे प्रिपेर कर सकते हो किसी भी लिटरों वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आप उल्ण है य हम लोग लेके आएं आपके लिए लिए अबटर लिंक्र देखा आप जाके युरें में वीडियो को ज़रूर देखिए आपको काफी हेल्प होने वाद है क्योंकि यह पूरा का पूरा प्रोजेक्ट हम लोग यहां पर आपके लिए सॉल्व कर रहे हैं तो वीडियो पसंद आएगा लाइक जुरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा दोस् सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं अगर आप यहां पर देख पा रहे होंगे यह हमारी जो है और यह हमारा जो है अगर आप यहां पर देख पा कहा गए कहा गया है ए जो बार है कहीं पर भीुख बार मैंशन ओगी सब्सक्राइब का दाया क्या है बिचाए गया है और उसके दोशे की बीच में क्या है दोस्तों 150 mm सेंटर है और यह दौनों कहां यूज रहे है जहां पर भी होगा टॉप अनग बॉट्वार्टम पर यह यूज हो रही है और उनके बीट में कितना है 150 mm Central Center अगर हम सी टाइप की बात करें तो सी टाइप की बार दोस्तों हमारी 10 mm का सरी है, और उसके बीच में स्аб के तिकने से 150 mm है, यह हमने कल देखा था पिछले वीडियो में और A, B और C जो है जहां पर भी denote किया गया है वो 12 mm का सरीया है और 300 mm Center to Center सरीया है ठीक है दोस्तों A, B, C कितने mm का सरीया है दोस्तों 12 mm का सरीया है और उसके बीच में Center to Center distance कितना है दोस्तों 300 mm यहां पर मेंशन होगा उसमें क्या थ्री नंबर सब्सक्राइब यह स्टील हो गया और हम बीम की बात करें तो विम में क्या है दोस्तों वन हमारा है वन टु फफॉर का है 16 तो सट्रिया है फाइब तो सब्सक्राइब और सपोर्ट रेस्ट थिक है तरीका और यह जो है अगर हम बात करें तो हमने अब और सी को देखा था तो तो स्लैब का हम यह है स्लाइब की बात करी थी हमने तो ए बी और सी 12 डाया का सरीय था और उसमें 330 mm सेंटर तो सेंटर जो है हमारे डिस्टन्स तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे यह होरिजन्टली जो में बार मतलब फुल लेंद्ध में जो बिख रही है वहकि कितने की यह वारा यह सवरी हां बारा डाया की सरीया है और 230 mm सेंटर तो सेंटर हां जो सेंटर रों ठीक है जो हां हो जो हां यह हमारी और यह जो है दोस्तो बी यह हमारा यह है इस इसके parallel में ही बित्री है वो, इसी के parallel में, मतलब A जो है हमारी straight bar है, B हमारी crank bar है, और C हमारी क्या है दोस्तों, ये extra bar है, ठीक है, दोस्तों, A हमारी main bar है, full length में जो बित्री है, B type की क्या है, crank bar है, और C type की आपकी ये जो है bar है, ठीक अब D E F D E F 10 mm का सरीया है और 3 30 mm center center D D देखेंगे main bar है street bar आपकी D है E की है दोस्तों crank bar है और F की है दोस्तों आपकी फिर एक्स्ट्रा बार है ठीक वो कितने की है 10 mm की सरीया है जो length wise बिचरी है वो 12 mm की है जो width wise बिचरी है हम लोग opening बना रहे है वहाँ पर A type की जो है बाहर से और क्या है बारा डाया का है top and bottom दो मैश इसमें हम लोग कर रहे हैं तीन नमबरों सरीया हमें विचानी है length और width wise ठीक है दोस्तों तो यह हमारा इसका हो गया और हम Bheem की बात करें तो Bheem में क्या क्या गया था 123 4 यह सोला डाया के सरीया है बाटम पर हम लोग सरीया चार और टॉप में यूज कर रहे हैं ठीक है दोस्तों बारा जो है नमबर है और कहा गया है कहा पर कहा गया देखें को सब कुछ हम ten इक्सट को पर कैसे प्रिपेर करते हैं इस वीडियो उनको एक्सल सीट को पर कैसे बना जाए तो हमने एक्सल सीट आपके लिए एक खोल रखी है जिसमें कि हमने यह जो हमारा फॉर्मेट होता है एक बार बैंडिंग शेडूल का तो बहुत सारे आपको मिल जाएंगे बहुत अलग लग तरीके से बीवेस को प्रिपेर किया आता ह बट यह जो है फॉर्मेट इसको हम लोग इजी जो है बेर से कर रहे है और इसमें कई बारी जो है आपने देखा होगा यहाँ पर शेप अगरा भी जो हम आगे के वीडियो में सेखेंगे कि शेप को आप कैसे इंसर्ट करते है बट अभी जो है यह बहुत सिंपल की कर दोस्तों यहाँ पर प्वार किया है दोस्तों सिरेल नंबर आइटम डिस्कुफिछन है यहाँपर दोस्तों बताए गयी है कि यह यह लोकेशन क्या है डिसक्रेम क्या है कि र लन्थ को लोग करते हुए क्या कtake दो सबस्क्राइब करते हैं और जिसे को हम अपने एक्सल सीट को तो हम अपने पहले को अपर को पता यह प्लस का निशान ढिक है तो आपको यहां पर आप वरक स्पेस है तो यहां पर हम सबसे पहले लिखते हैं अंडर ग्राउंड वाटर टैंक लिए थिक है यहां पर लिख दिया और यहां पर शीट के उपर भी लेख देंगे लिख देते हैं यूजी टैंक चेंक लिख दियते हैं भी वी ए雅शी ट के उपर भी लिख दें नीचे द्रीट के और यहुपर आपने यहां पर भी हमने इसका नाम दिद्या शीट का नाम की हम यह क्या सीट बना रहे हैं उसका हमने यहां पर डिटेल लेग दिया उसके बाद हब सबसे पहले आपको पता olmas स्रіш क्या लिखते अब लिखते हैं और साइब लेखते हैं थीक है के लिए के बाद हम लिखेंगे ठीक अम से डिकर अ ito ऐसको लोग करते हैं ऑप फिर घ्रक घ्रक लिखेंगे साथ सा बतुर सेंटर इस्टेंब तो सहेंटर तेन्स थीक है उसके बाद हम क्या लिखैंगे दोस्तों नंबर लिखिएंगे तो AMY फिर कि उन्से यहां पर लिख देने ही इसके रवात कत्लेंथ लिख देते हैं हम आगे जो हम आगे करते हैं और आपको पता है तो सबसे पहले हमें इसको यह करना है तो हम क्या करते हैं और अभी के इसाब से हम अपनी देख लेते हैं इसको बढ़ा करके हम तो यह कर देते हैं आप देखे हैं अब दिखे दोस्तों सबसे पहले हमने आइटम हम अंडर ग्राउंड वाटर टाइंक कर रहे हैं फिन एक समझने वाली बात है हमने सबसे पहले स्टार्ट कहां से करना है सबसे पहले हम करेंगे बॉटम में बार क्या करेंगे दोस्तों बॉटम में बार ठीक है बॉटम या आप लिख सकते हैं अगर लेंट वाइस करें तो लेंट वाइस लिखते हैं विट्वाइस करें तो विट्वाइस बॉटम लिख बॉटम में बार उसकी जो है दोस्तों आपको पता यहां पर कोई लिखने की जुरूत है नहीं क्योंकि हमारा अंडर ग्राउंड वाटर टाइम का है तो यहां पर अगर आप ग्रीड की जगह पर लोकेशन लिख देते हैं तो लोकेशन डाल दीजिए लोकेशन ठीक है यहां लोकेशन किया है दोस्तों हमारा बॉटम में बार ठीक है बॉटम की बार है ठीक सेंटर तो सेंटर डिस्टन्स कितना है अभी हमने देखा था 150 mm सेंटर तो सेंटर डिस्टन्स अगर आपको नहीं दिख रहा तो यहां पीछे आप देख सकते हैं यह में हमने देखा था 50 mm का डाल देंगे 150 mm center to center डाया कितना है दोस्तों 10 का डाया है 10 का सरीया हमारा cut length अब देखें cut length क्या है दोस्तों इसको एक बारी बोल्ड पर चलते हैं वापस ठीक और वहाँ पर discuss करते हैं तो दोस्तों इसकी cut length है ना हमारी यह bottom main बार के हम बात कर रहे हैं c-type की बार की यह c-type की बार जो है दोस्तों 10 डाया की है और 150 mm center to center है बोध वेस ठीक है तो यह जो है फिर दो मीटर यहां center था इस टैंक का फिर दो मीटर यहां से और फिर 230 mm जो है दोस्तों आपकी वाल की ठीकने सी मतलब 460 4.460 mm जो है पूरी length थी वाल की outer to outer ठीक है दोस्तों और अब हम जो है कर रहे हैं हम लोग length wise कर रहे हैं अगर हम तो दोस्तों हम drawing के उपर आ गए है अब सबसे पहले हम देखते हैं length wise हम सरीय को कैसे बिछा रहे हैं उसकी length कितने आने वाली है ठीक है दोस्तों बॉटम बार की बात करें तो उसकी length कितने आने वाली है दोस्तों यहां पर आगर आप देख पा रहे होंगे तो जो हमारी bottom main बार बॉटम की बार की बार है दो कैसे इता ही वो इस तरीके से बिछाई रही मोई है और इसे पहुत रही ले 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 दोस्तूरा तो लेंट और विट्थ वाइस हम यही चीज करने वाले हैं तो इस चीज को हम लोग कैसे करेंगे दोस्तों वह यहां से स्टार्ट होंगे और वह ऐसे बिछेंगे ठीक है दोस्तों वर्ट यह बिछेंगे किस लेंद में वह बिछेंगे आपके 1960mm मैu ठीक है नोिचेuri मैं हम क्या करेंगे दोस्तों यहां से कवर माइनर करदें यहां से कवर माइनर करदेंगे माइनस 50 माइनस 50 इसको डिवाइड कर देंगे इस पेसिंग से मतलब इस पेसिंग कितना है संट इसे जो यह आए गा ना इसमें हम क्या करेंगे एन प्लस वन कर देंगे ठीक है और हमारे क्या निकल जाएंगे दोस्तों नम्बर ऑफ और जो बार जो बौटम बार सैं उनकी हम बात करें तो यह हमारे नमर निकाले जाएंगे तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे दोस्तों अपने numbers निकालेंगे ठीक और दोस्तों ये तो हो गई हमारी इसकी बात अब इसी में ही जो है बॉटम का वर्टिकल बार बे विचेगा तो इस लेंथ में बिचेगा ठीक है और उसकी लेंथ भी सेम तरीके से calculate होगी ये जो हमारी जो वर्टिकल बार थी वो height प्लस जो है दोस्तों आपके 200 mm प्लस 200 mm प् इस तरीके से लेंथ निकल जैगे और numbers कैसे निकलेंगे तो numbers हम लोग इस तरीके से बिचाएंगे इसको किस length में बिचाएंगे दोस्तों 4 460 mm है और minus करतेंगे cover minus करतेंगे 2 side cover और divide करतेंगे 150 mm spacing से और plus one करतेंगे तो ये हमारे क्या निकल जाएंगे numbers निकल जाएंगे तो इस सब को हम calculation sheet के अंदर समझते हैं कैसे करते हैं वापिस आ गए हैं तो हम सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों यहां पर हम लोग सबसे पहले हम item description में लिखेंगे दोस्तों bottom bottom main bar लिख देते हैं सबसे पहले हम लोग 300 mm का एड करेंगे और सबसे पहले हमने क्या देखा था दोस्तों जो वर्टिकल हम लोग 300 mm का एड कर रहे थे हैं वो हमने एड करना है प्लस क्या करने दोस्तों 200 mm इसमें bracket close कर देंगे ब्रैकट 200 mm जो है दोस्तों उसमें से minus कर देंगे cover को ठीक है दोस्तों इसको bracket कर दिये plus क्या करने दोस्तों हमारा जो है सेम चीज रिपीट करेंगे प्लस आपका 200 जो है कवर 200 माइनस 50 और फिर प्लस 300 प्लस 300 और अब इसमें क्या करेंगे दोस्तों आपको पता है जब भी आप सरीये को मोडते हो तो आपकी सरीये की क्या होती है length increase होती है कितनी सरी के length increase होती है दोस्तों अगर आप 10 mm का डाया है तो 1.5d minus करेंगे और 12 mm से ऊपर का डाया है तो 2d minus करेंगे तो हम यहां करके करने दो 1.5d, d कितने 10 और number of band कितने एक left और एक right पर तो 2 minus करेंगे तो यह आपका यह length आगया आपका cut length और number of band कैसे निकालेंगे दोस्तों नम्मर आपको अभी हमने बताया कि आप क्या करोगे दोस्तों यहां पर bracket में लिख दो कि कितना 960 mm कितना है दोस्तों 960 mm, 960 और minus कर देंगे हम दोनों side का cover 50-50 और इसको divide कर देंगे कितने से दोस्तों center center spacing कितना है डिवाइड कर दिजिए 150 से center center distance और यह आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको यहां पर manual लिखे आप इसकी जगह पर formula में जाए यहां पर यह डाल दीजिए और plus कर दिजिए 1 ठीक है दोस्तों आप इसको राउंड आफ करके बड़े की तरफ लिजाओगे और फॉर से अगर फाइप से नीचे होगा तो आप क्या करोगे थोटा वाला फिगर लोगे तो हमारा चोटा फिगर क्या है करना हमारी क्या जाएगी दोस्तों यह हमारी आ गई हमारी बॉटम बार की लैंफ आ गई मेंबवार की कितनी सैज्क्ति सैवन नाइन यह है अब इसको मीटर में चेंज करना है दिवाइड वाइट थाउजन तो आपका क्या जाएगे दोस्तों में आपकी लैंट आ गई मतलब 67.99 मीटर आपकी लैंट आ गई अब हम दोस्तों क्या करेंगे यहाँ पर हम इसको डी कर लेंगे और हम दिखेंगे बॉटम डिस्ट्रिबूशन बार कर देते हैं मतलब जो हमारी विर्थ वाइज है इसको हम यहाँ लिख भी देंगे विर्थ वाइज विर्थ वाइज लिख दी हमने और इसके बीच में अब इसको हम लोग क्या करते दोस्तों यहाँ पर हमने कर देंगे यहाँ पर चार चार मीटर चार सो साट के जगे पर उन्नी सो साट कर देंगे क्योंकि हमें पता है बाकी सारा फॉर्मला तो सेम ही लगना है तो यह हमने हमारी लेंट आ गई दो मीटर 730 mm जो हमारा राफ्ट के ऊपर जा रहा था जो एक्ट्रा चोड़ा था वो प्लस 250 माइनस कवर ठीक है 200 में से कवर माइनस कर दिया प्लस 1.5 D into number of bands यह हमने कर दिया तो हमारी लेंट निकल गई 2730 mm अब उपर वाले फॉर्मुले को हम यहां पर कॉपी कर देंगे तो यहां पर जो है दो तो यहां पर पेस्ट कर देंगे और डिटेल तो सेम ही है यहां पर चेंज हो जाएगा खाली हमारा जो ten लेंट वाइस बिच्रा है वह कितना विच्रा है अगर हम बात करेंगे सब्सद्यों यहां पर ठीके दोस्तों 1960 कर देंगे Sunny commissions और जो है दोस्तों ये सब सेम ही आएगा वाकि //ि सबसेम हो जाएगा यहांद यह ज्यामरा George तो हमारा यह चेंज किया हमने यह चेंज किया ठीक है और यहां पर हमने चार मिटर चार सो साथ ठीक है यह हो गया थर्टीन पॉइंट जो आ गया यह आपके इसके यह चेंज हो जाएंगे तो यह चेंज हो जाएंगे और हम बॉटम की बात करेंगे तो बॉटम में जो है उल्टा हो जाएगा जो हमारा यहां पर यहां पर विट्वाइज हो जाएगा width wise, length wise और width wise यह हो जाएगा हमारा 150 mm central center 10 cut आया और यहाँ पर यह चीज आ जाएगी, यह चीज हमारी कहाँ जाएगी दोस्तों यहाँ पर आ जाएगी देखे दोस्तों, यह जो है दोस्तों यह वाली जो हमारी figure है वो हम यहाँ पर paste कर देंगे तो यह हमारी lengthwise और widthwise आजाएगी ठीक है दोस्तों 3 और 4 मतलब समझे आपके चार मैट कैसे है मैं आपको drawing में समझाता हूँ देखे दोस्तों 4 मैट कैसे आप बिछा रहे हैं देखे bottom का यह main बार है bottom का यह main बार है ठीक है और यह bottom का distribution बार है इस तरीके से bottom का distribution बार ठीक है इ हम बिछाएंगे तो वो इस type से बीचेगा हमारा ठीक है इस type से बिचेगा ठीक है दोस्तों क्या होगे दोस्तों ऐसे हमारी 4 matte हो गई ठीक ह lies और इसमें हमने एक चीज़दे की हमारा जो bottom का primary अभर है वह उसमें क्या है हमा आप देखेंगे यहाँ पर हमारा तो जो हमने लिया है वो 300 mm क्या लिया हमने हमने same क्या है यहाँ पर हमने क्या किया दोश्तो जो हमने यह लेंज छोड़ा था 300 mm वो हमने यह लेंज छोड़ दिया 300 mm ठीक है और बाकि यह सब को सेम ही है ठीक तो इस तरीके से हमारा क्या है दो तो हम इसको करेंगे ठीक है not sonra s, यह हम्रा निकल गया यह हमारा निकल गया बॉटम का में बार राफ्ट का जो हमारा बॉटम का र समगार है जो हमारा बॉटम का आरहां डोस्व कप सिव्क वर्टम में बार यहां पर हमudद्र बीर के दिवादे के देने के कितों याँ उपर है आप ए Auth डाल जिए Radha Ruff Bottom बार Ruff Top bottom जो है हमारा विद्ध वाइज जो है bottom distribution बार तोप में बार और डिश्ट्रीबिशन बार यह आपका विद्ध वाइज यह है आपका यह लेंठ ऐस तरह से हम लोग कैल्कुलेट करेंगे अब इसको और इसको आप दोस्तों ऐसे करके मिया थे इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों वोल्स निकालेंगे यहां पर हम तोड़ा सा कलराइट कर देते हैं थाकि हमाइट पता चले हैं यह हम लोग कोई अलग से काम कर रहे है तौप और ये वाल्ष का कर लेते हैं यहाँ है पर और निकालते हैं तो वाल्षkas में तो वइलिस डालेर्टे कर jogo आलेंगे वर्डिकाल बार निकालेंगे Victoria बार निकालेंगे अब हमें पता है दोस्तों हम इसकी हम हाइट देखेंगे पहले हम इसकी हाइट को calculate कर लेते हैं उसके लिए हमें चलना होगा drawings पर देखेंगे तो ड्राइंग पर वापश चलते हैं इसमें की कॉंटिरी सर्वनेंग दोस्तों सत्राइफ्टा फ्लड कमीज विल्लिएंग और इन ल расп ग्लइए व्यक्र टीपर रहे को अपने श्रवण और रीरे और लैप्टॉप का इस्तमाल करते वे, साथ में आपको रेट अलेसिस बार बैंडिंग शेडूल का सीखने के लिए मिल रहा है, क्वांटिटी सर्वेंग सॉफ्ट्वियर लाइक एपिको प्लांशेट और रीबार सीखने के लिए मिल रहा है, लैंड सर्वेंग में आटो लेबल टोटल सेशन, आटोकेड और MXXL, आप देख रहे हैं दोस्तों, आटोकेड और MXXL के हल्प से आप कितनी असानी से जो है, क्वांटिटी सर्वे के वर्क को कर सकते हैं, दोस्तों साथ में आपको सीखने के लिए अगर आप जानना चाते हैं, कैसे आप सीख सकते हैं, तो स्क्रीन पर दियो नॉमबर पर 844-79360-87 पर आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं और हमारे जो है दोसे इन क्लासिस के इंफोर्मेशन लेके और इन क्लासिस को आप जॉइन करके अपने घर बैटे तो दोस्तों सबसक्राइड करेंगे, तो वो देख लेते हैं ठीक है, तो अब सबसे पहले जो है, इस तरीके से यहां से स्टार्ट हो रहा आ incorporating है इसको हम कितना कमा करेंगे? 700 mm कांसिदर करेंगे, ठीक है, उसकε बाद यह ऐससे आगे एक्संटन हो रहा होbits यह रहा तो यह आपका 230 mm है, तो 230 mm माइनस कर देंगे, दोस्तों, 50 mm, यहाँ से, 20 mm का कवर, क्योंकि यह वाल वाला कवर यहाँ पर माइनस होगा, उसके बाद यह सरीया जो है दोस्तों, इस तरीके से ऊपर जा रहा है, तो यहाँ से लेके, यहाँ तक यह यहाँ पर स्लैब वाला कवर, 20 mm, 15 mm का स्लैब कवर माइनस कर देंगे, ठीक है और फिर ये अंदर की तरफ जा रहा है तो ये हमने कितना consider कर रहा है दोसो 230 और प्लस 300 mm 230 ये हो जाएगा और प्लस में 300 mm ये भी add हो जाएगा प्लस 300 mm तो ये जो total length हाएगी न दोस्तों समझेए 300 mm ये फिर ये wall वाला portion 230 mm माइनस cover ठीक है उसके बाद जो है दोस्तों ये 200 mm जो है वर्टिकल ये राफ्ट के अंदर जो जा रही है उसमें से cover माइनस कर दीजिएगा bottom का वो प्लस यहां से लेके यहां राफ्ट के slap के bottom तक कितनी height है आपकी 1800 mm 1500 ये 1500 ये राफ्ट के टॉप से लेके यहां तक की 1500 और प्लस 300 ये ठीक है दोस्तों तो 1800 हो गई माइनस cover कर दीजिएगा slab वाला cover ठीक है 15 mm को वो माइनस कर दिया फिर जो ये ऐसे ये बन रहा है ये जो है 230 mm प्लस उसमें से 230 में से क्या cover कर देंगे दोस्तों माइनस 20 mm यहां से वाल वाला cover माइनस कर देंगा माइनस 20 मतलब यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर क्या हो रहा है 230 230 माइनस 230 माइनस क्या हो रहा दोस्तों 230 वाइनस 20 और प्लस 300 ठीक है तो इस तरीके से हम इस सीट को बनाएंगे तो अब हम एक्सल सीट में कर लेते हैं वह कैसे करेंगे वह चलते है कि अब एक्षल सीट के अंदर हमिसको करतें यहां पर हमने लिखा हुआ है कि वर्टिकल बार भी लोंग वॉल का है ठिकेř लेंटवाईस करी करैं वर्टिकल अब सबसे हैं और इसको वह मिलृटाएं आप उसके बाद जो है न रिक़ने कैसे निकालना जो सबसे पहले हम क्या वहार करें डोक्र फिर हमने क्या किया दोस्तों, प्लस क्या करना है दोस्तों, इसमें 200 mm, जो कि हमारा वर्टिकल डिरेक्शन में जा रहा है 200 mm, और इसमें सिर्फ माइनस क्या करना है दोस्तों, राफ्ट वाला कवर, ठीक है, और इसको ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, फिर हमने प्लस क्या करना ह 1 500 डिया 100 में से माइनस करेंगे हमारा स्लेप वाला कबर 15 mm का फिर हम क्या करेंगे दोस्तो ऐसे रहे थे हम लोग मुडने वाला कितना था था दोस्तो 230 mm-15 mm इसमें आएगा वाल वाल कबर थे वाल वाल 1.5 D into number of bands number of bands कि दी कितने है हमारा 10 का और number of bands कितने दोस्तों एक और दो bands है हमारे तो यह जब हम complete कर देंगे दोस्तों तो यह हमारा क्या जाएगा पूरा का पूरा जो है हमारा इसका calculation हो जाएगा हमारे वर्टिकल बार का हमने क्या करना है हमने इसमें नंबर बार कैसे निकलेंगे हमारे इसको कैसे करेंगे करके और इसको कर देंगे लेंट वाइस बिछा रहे हैं तो इसको डिवाइड कर दीजिए आप किससे वन फिप्टी से डिवाइड कर दीजिए वन फिप्टी से हमारे सेंटर तो इसमें एन प्लस वन भी करना है प्लस वन और कया अगए एड कर दीजिए कितना आगे थर्टी पॉइंट 07 क्या होगा दो मेट होंगे हमारे क्या होंगे दो दो हूंगे लेंग्व दो अपोजिटीट वॉल्स है न उसके एक ही साथ में कर देते हैं हम इसको मेंटिप्लाइ कर देंगे पूरे को इससेग दो से क्यूंकि हमारी दो वॉल्स है ऐसी इसको इसको यहां से डाल दीजिए इसका formula इसको हम फॉर्मॉला डाल देते हैं this इंटो इन्टू इंटू नमबर इंटू कट्लेंट तो टोटल कट्लेंट आ गया नमबर इंटू कट्लेंट माइनस में गलती से वहां पर पंच हो गया माइनस यह आ गया ठीक है तो आप यह गए तो 78.48 मेटर इसी तरीके से हम लोग शॉट वाल को भी करेंगे एřाइए कि कैसे आईगी दोस्तों वर्टिकल की लेंग्ड कैसे आएगी हमारी वह म कर लेते हैं वह चॉटिकल की कैसे आए गी वह हम हम डाल देते हैं इसमें आगे तो वर्टिकल जो है हमारी यह आउटर थी वर्टिकल की हम इनर यहां क्या लिख देंगे और यह जो लैंथ है जहां पर हम क्या करेंगे दोस्तों इसको हम थोड़ा चेंज कर लेते हैं अब तो हमें पता है दोस्तों यह नहीं आएगा इस्में वाला पाट नहीं आएगा इस वाली वाल में आएगा ठीकिशित यह वालाप नहीं आएगा कि यह वॉल के बहार नहीं आ रहा है तो यह वॉल के अंदर ही रहेगा और इसमें एक चीज़ा और करनी है हमें कर जाएंगं कि आने इसको पर सेम थे कर देंगे तो यह आएगा सेम इसको हम लोग को फाइब इसको इसके को कम्पलीट कर देंगे आगे वीडियो करेंगे गए और जो हमारी इन चेहली होर। और स्लैप की स्टील को हम नेक्स्ट वीडियो में कंट्टिन्यू करते हैं वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर हम इसको कंट्टिन्यू करते रहे तो यह वीडियो पसंद आया लाइक जुरू किजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत दुलिएगा और अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपको हमने पताया आपको क्या करना है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जाहीं जावारात